प्रधान मंत्री नरेंद मोदी आज देश में 5G तूर संचार सेवाओं की शुरुवात उनके द्वारा कर दी गई है और देश में 5G सेवा शुरू होने के बाद संचार करांती के एक नए युक की शुरुवात हो गई है इससे सिमलेस कवरिज, हाई डेटा रेट, लो एटेंसी और अत्यथिक विश्वशनिय संचार प्रणाली की सुईधा मिलेगी प्रधान मंत्री रेंद मोदी दिल्ली के प्रगती मैदान में पहुँच एक कारिकरम में 5G सेवाओं की शुरुवात की और इस अवसर पर देश के तीन प्रमुख दूर संचार ऑपरेटर भी मौजुद रहे प्रधान मंत्री मोदी ने हाइस्पीट मोबाइल इंटरनेट सुईधा के शुभारम के दौरान दिल्ली के दौरका सेक्टर 25 में मेट्रो के आगामी स्टेशन की भूमिगत सुरंग से 5G सेवाओं के कामकाच का प्रदर्शन भी देखा और वहीं दूर संचार के इतिहास मे आज का दिन सुनहरे अक्षरों में लिखा जाएगा और डिजिटल इंडिया की नीव ये रहेगा और ये हर ब्यक्ती तक डिजिटल सेवाइ पहुचाने का माध्यम अग्यान का व्हाओं का प्रदर्शन भी ये रहे विखाँ आख एजिट्वागारा से प्रदर्शन भी विजिटल बाइंसे सब्सक्राइड इनीव ये अविटलोग तो मैं लिख पर गयाओंने खनाव टर्दर्शन का डियु है वजिटलोग प्यां वेति टूर्शन अन 5th century technologies like Artificial Intelligence, Internet of Things, Robotics, Blockchain and Metaverse. In fact, I think of 5G as an acronym for 5 goals that fundamentally can transform our nation. First, 5G and 5G-enabled digital solutions can bring affordable and high-quality education and skill development within the reach of common Indians. This will help young Indians realize their full potential by arming them with world-class capabilities and competencies so that they can earn more and make India globally competitive. Second, 5G can affordably deliver high-quality healthcare to rural and remote areas by turning existing hospitals into smart hospitals without much additional investment.